कोरोना के बढ़ते हुए संक्रमण को देखते हुए आखिरकार कक्षा एक से बारहवीं तक के समस्त स्कूल बंद कर दिए गए हैं और इस संबंध में आदेश स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा भी जारी हो चुका है। अब आदेश में बताया गया कि जो कोविड 19 का संक्रमण है, इसकी तीसरी लहर को दृष्टिगत रखते हुए राज्य शासन द्वारा निर्णय लिया गया है कि कक्षा एक से बारहवीं तक के समस्त स्कूल एवं हॉस्टल दिनांक 31 जनवरी 2022 तक पूर्णतः बंद रहेंगे। अब शालाएँ तो बंद हो गई, लेकिन क्या शिक्षकों को स्कूल जाना है? तो इस संबंध में इसमें निर्देश दिए गए हैं कि समस्त शैक्षणिक एवं गैर शैक्षणिक स्टाफ विद्यालयों में प्रत्येक कार्य दिवसों में नियमित रूप से उपस्थित रहेंगे। अर्थात जो शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक स्टाफ है, इन्हें प्रतिदिन विद्यालय जाना ही होगा। अब प्रश्न आता है कि जो स्टाफ है, यदि स्कूल जाए, तब इन्हें कौन-कौन से कार्य करने हैं? इसमें आदेश में बताया गया है कि विद्यालयों द्वारा ऑनलाइन पठन पाठन की व्यवस्था यथासंभव की जाएगी। अब ऑनलाइन जो शिक्षण कार्य है, इसकी व्यवस्था कैसे करना है, इस संबंध में भी आदेश राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा 14 जनवरी 2022 को जारी कर दिया गया है, जिसका विषय है 17 जनवरी 2022 से कक्षा एक से आठ हेतु हमारा घर हमारा विद्यालय के रूप में शिक्षा सत्र 2021-22 का संचालन। और आदेश में बताया गया कि 17 जनवरी 2022 से कक्षा एक से आठ तक का संचालन किस प्रकार से किया जाना है। अब नया ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है, जैसे हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत जो लास्ट ईयर हमने कार्य किया था, सेम वैसे ही इस सत्र में भी अब कार्य करना है। जैसे इसमें हम देखें कि जो निर्देश दिए गए हैं, आदेश में हम देखेंगे कि एक समय सारणी दी गई है जिसमें कुछ गतिविधियाँ हैं और इन गतिविधियों को किस समय में करना है, इसका एक शेड्यूल इसमें दिया गया है। अब हमारा घर हमारा विद्यालय की यदि हम बात करें, जो कि लास्ट ईयर से शुरू हुआ है, इसमें प्रयास किया गया है इसका वातावरण विद्यालय के जैसे बनाने का इसमें प्रयास किया गया था। और सेम इसी प्रकार से अब छात्र जो है अपने घर में अध्ययन करेंगे और घर का जो वातावरण, जो घर के बड़े बुजुर्ग हैं, भाई बहन हैं, वो ऐसा बनाएँगे कि छात्र को ऐसा लगे कि वो विद्यालय में रहकर अपना अध्ययन कर रहा है। अब समय सारणी की यदि हम बात करें तो जैसे लास्ट ईयर डिजी लैब चल रहा था, तो डिजी लैब का जो समय है प्रातः 10 बजे से 11 बजे तक डिजी लैब में छात्र अपना अध्ययन करेंगे और इसके जो कंटेंट है छात्र को 10 बजे के पूर्व हमें पहुंचाना होगा। इसके उपरांत हम देखें तो रेडियो स्कूल, जिसमें रेडियो में कुछ कार्यक्रम आते हैं जो कि एक घंटे का रहता है और इसका समय है प्रातः 11 बजे से 12 बजे तक। इसके उपरांत एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका पर कार्य। अब जो एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका है, संभवतः आपकी शाला में शीघ्र ही पहुँच जाएगी, हो सकता है किन्हीं शालाओं में पहुँच चुकी हो। तो जो एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका है, इसमें छात्रों को अभ्यास करना है और इसका समय है दोपहर 12 बजे से 1 बजे तक। अब जो अभ्यास पुस्तिका है, एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका, यदि इसकी हम बात करें तो इसमें पाठ्यक्रम से 60 प्रतिशत कोर्स दिया गया है, जिसमें छात्र अपना अभ्यास करेंगे। इसके उपरांत आदेश में दैनिक गतिविधियाँ दी गई हैं। जैसे हम गतिविधियों की यदि बात करें तो इसमें कार्यक्रम का आरंभ प्रतिदिन घंटी थाली बजाकर करना है। 10 बजे इसका समय है, जिससे विद्यार्थी को लगे कि हम शाला में अपना अध्ययन कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त इसमें इसी प्रकार दोपहर एक बजे घंटी थाली बजाकर अवकाश किया जा सकता है। इससे बच्चे के पास सीखने के स्रोत के रूप में उपलब्ध रेडियो, पाठ्य पुस्तक एवं अभ्यास पुस्तिका के आधार पर लर्निंग पैकेज तैयार किया गया है। इसके अतिरिक्त यदि हम आदेश में देखें तो शिक्षकों और संस्था प्रमुखों के क्या-क्या कार्य और दायित्व हैं वो भी दिया गया है। जैसे हम इसमें देखेंगे कि परिवार के सदस्यों की भूमिका भी इसमें दी गई है। अब परिवार के सदस्यों की यदि भूमिका की हम बात करें तो परिवार के सदस्य की जो पहली भूमिका है, छात्र का पढ़ने का स्थान या कहें कोना या कॉर्नर बनाना होगा, जहाँ छात्र बैठकर अपना अध्ययन कर सके। साथ ही परिवार के सदस्यों को छात्र को पढ़ने के लिए प्रेरित भी करना है। इसके अतिरिक्त 10 बजे से 1 बजे तक जो भी गतिविधि इसमें दी गई है, इन गतिविधियों के लिए छात्र को pencil, copy, sketch pen, colour pencil, पुराने पेपर आदि उपलब्ध कराने का भी परिवार के सदस्यों को प्रयास करना है। साथ ही हम देखेंगे इसमें तीसरा बिंदु है डिजीलैब वीडियो के माध्यम से प्राप्त सामग्री के अध्ययन के लिए सुविधा अनुसार बच्चों को मोबाइल उपलब्ध कराना। चौथे और पांचवें बिंदु के अनुसार छात्र जो अपना अभ्यास कर रहे हैं, इसकी ऑडियो या वीडियो रिकॉर्डिंग तैयार करके जो व्हाट्सएप ग्रुप बने हुए हैं उनमें प्रेषित करना। साथ ही प्रतिदिन एक पेज हिंदी एवं अंग्रेजी लिखने के लिए एवं गणित का मौखिक अभ्यास छात्र को परिवार के कोई भी सदस्य जो पढ़े लिखे हों, जो छात्र को पढ़ा सकें, वो इन्हें अभ्यास कराएँगे। अब शिक्षकों की भूमिका की हम बात करें तो इसमें सारे बिंदु दिए गए हैं। जैसे पहला बिंदु दिया गया है कि डिजीलैब अंतर्गत जो कंटेंट और जो वीडियो आते हैं उन्हें छात्रों के जो व्हाट्सएप ग्रुप बने हैं कक्षावार, इन व्हाट्सएप ग्रुपों में प्रतिदिन प्रातः 10 बजे तक भेजना सुनिश्चित करना है शिक्षकों को। इसके दूसरे बिंदु में दिया गया है कि शिक्षक प्रतिदिन कम से कम पाँच बच्चों से मोबाइल के माध्यम से जो उन्होंने पढ़ा है छात्र ने, इस संबंध में जानकारी लेना है तथा इसका रिकॉर्ड भी संधारित करना है। अब जिनके पास में मोबाइल है ऐसे छात्रों से शिक्षक संपर्क कर लेंगे, लेकिन जिन छात्रों के पास में मोबाइल नहीं है ऐसे छात्रों से कम से कम पाँच छात्रों से घर में जाकर संपर्क करना है और इनके कार्यों का जो अभ्यास कर रहे हैं इसका अवलोकन और आकलन करना है। साथ में फीडबैक भी शिक्षकों को देना है। अब अवलोकन करने के संबंध में भी इसमें निर्देश दिए गए हैं कि जैसे एट ग्रेड की जो अभ्यास पुस्तिका है इसे देख सकते हैं कि छात्र कैसा अभ्यास कर रहा है।
और बच्चों के प्रतिदिन पढ़ने एवं लिखने की जो कॉपी है, इसकी जाँच कर सकते हैं, मौखिक गणित पर चर्चा कर सकते हैं। इस प्रकार से अवलोकन करेंगे। साथ ही बच्चों से उनकी समस्याओं को भी पूछेंगे और उनका समाधान करेंगे। आदेश में आगे प्रधान अध्यापक की भूमिका भी बताया गया है। जैसे इसमें बताया गया कि प्रधान अध्यापकों की जो भूमिका है, वो शिक्षकों से चर्चा कर जो समय सारणी दी गई है हमारा घर हमारा विद्यालय की, इसका क्रियान्वयन की जानकारी लेंगे। साथ ही जो प्रधान अध्यापक हैं, वो प्रतिदिन कम से कम पाँच अभिभावकों से चर्चा करेंगे और हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत जो गतिविधियाँ हो रही है, इसके बारे में अवगत कराएँगे और बच्चों को उसके अनुसार पढ़ाई करवाने हेतु उन्हें प्रेरित करेंगे। साथ ही इसमें अन्य और भी बिंदु दिए गए हैं, जैसे डिजी लैब से संबंधित बिंदु दिया गया है कि डिजी लैब के जो वीडियो आते हैं, इन वीडियोस को मोबाइल में देखने के लिए बच्चों को मोबाइल उपलब्ध कराने हेतु पालकों को प्रेरित करना है। साथ ही पाँच विद्यार्थियों के घर जाकर बच्चों के प्रतिदिन पढ़ने एवं लिखने की कॉपी की जाँच करेंगे, मौखिक गणित पर चर्चा करेंगे, शिक्षकों को संपादित किए गए आवंटित कार्यों को देखेंगे एवं रिकॉर्ड रखेंगे। तो इस प्रकार राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा जो आदेश जारी किया गया है, इसमें परिवार की भूमिका, शिक्षकों की भूमिका और प्रधान पाठकों की भूमिका भी दी गई है। अब हम बात करें मॉनिटरिंग की, तो मॉनिटरिंग जैसे पूर्व सत्रों में होती थी, सेम वैसे ही मॉनिटरिंग इस सत्र में भी होना है, जिसमें बताया गया है कि जन शिक्षा केंद्र स्तर, विकासखंड और जिले स्तर से कैसे मॉनिटरिंग की जाना है। साथ ही शिक्षकों को भी हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत जो जानकारी है वो एम शिक्षा मित्र के माध्यम से दर्ज करना है। इस संबंध में भी इसमें बताया गया है। इसमें मॉनिटरिंग के पहले ही बिंदु में दिया गया है कि पूर्व में जारी पत्र क्रमांक, दिनांक, यहाँ पर पत्र क्रमांक और डेट लिखी हुई है, के अनुसार एम शिक्षा मित्र पर की जाएगी। अर्थात हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत जो कार्यक्रम है, इसकी जानकारी एम शिक्षा मित्र के माध्यम से दर्ज होना है। तो इस प्रकार शालाएँ बंद होने के उपरांत जो गतिविधियाँ हैं, इसमें परिवार की जो भूमिका है, शिक्षकों की भूमिका है, प्रधान अध्यापक की भूमिका है और जो मॉनिटरिंग करता है, इनकी क्या-क्या भूमिका है, वो दी गई हैं। तो शालाएँ बंद जरूर हुई हैं, लेकिन शिक्षक और जो गैर शैक्षणिक स्टाफ हैं, इन्हें प्रतिदिन शाला जाना होगा और उक्त जो कार्य दिए गए हैं, इन कार्यों को करना होगा। ये थी हमारा घर हमारा विद्यालय अंतर्गत एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।